हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ सुपर टेस्टी एकदम creamy thick Oreo cold coffee. इसे बनाना बहुत आसान है, इसे आप सिर्फ दो मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। Oreo cold कॉफ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच हल्का गर्म पानी और अब साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच Instant Coffee Powder. और इसमें आप किसी भी ब्रांड का Coffee Powder इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है, ये देखिए। तो अब हम लेंगे ग्राइंडिंग जार और ये कॉफ़ी वाला मिक्स इसमें डाल देंगे। अब साथ ही इसमें डाल देंगे एक गिलास ठंडा दूध। तो मैंने यहाँ पर दूध को उबाल कर ठंडा कर लिया था। और अब साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से आइस क्यूब। और अब इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच Cocoa powder. और अगर आपको Cocoa powder नहीं डालना है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन बड़े चम्मच चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच Chocolate syrup. तो अब जार का ढक्कन बंद करेंगे और उसे ब्लेंड कर लेंगे। और ये देखिए मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और कोल्ड कॉफ़ी हमारी अच्छे से ब्लेंड हो चुकी है। तो अब इसमें हम डालेंगे ओरियोज़। तो मैं यहाँ पे सात से आठ Oreo को तोड़कर डाल रही हूँ ऐसे। और अब मैं साथ ही इसमें डाल रही हूँ दो स्कूप Vanilla Ice cream. आप वनीला की जगह चॉकलेट आइसक्रीम भी डाल सकते हैं। तो अब जार का ढक्कन बंद करके हम इसको एक बार फिर से ब्लेंड कर लेंगे। और ये लीजिए हमारी Oreo cold coffee बनकर तैयार है। तो चलते हैं इसको सर्व करने के प्रोसेस में। तो सर्व करने से पहले सर्विंग ग्लास को Chocolate syrup से ऐसे कोट कर देंगे। ये देखिए, तो यहाँ पर ये Chocolate syrup किनारों पे डाल दे ऐसे, ये देखिए। तो ग्लास को मैंने डेकोरेट कर लिया। तो अब इसमें हम डालेंगे एकदम थिक क्रीमी ठंडी ठंडी Oreo cold coffee. और अब इसके ऊपर हम डाल देंगे एक स्कूप Vanilla Ice cream. और अब इसको ऊपर से हम Chocolate syrup और Oreo बिस्किट से गार्निश कर देते हैं। तो ये हमारा super tasty Oreo cold coffee बनकर तैयार है। इसे आप ठंडा ठंडा सर्व करें। अगर आज की रेसिपी ट्राई करने के बाद पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।